Hello my YouTube family, कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे और खुश भी होंगे। तो आज हम आपको बताएंगे डॉक्टर केक के लिए टॉपर्स कैसे रेडी करते हैं और केक को कैसे डेकोरेट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। वाइट फॉन्डेंट को हम बेल लेंगे और राउंड प्लेंजर से कट करेंगे। तीन सर्कल हम रेडी कर रहे हैं सिरिंज। आप अंदाजे से देख सकते हैं कितनी बड़ी सिरिंज होनी चाहिए केक के हिसाब से। और स्कीवर लगाएंगे अंदर। यहाँ देखिए हम लगा रहे हैं ताकि ये सिरिंज अच्छी तरह रहे सेट। और इसकी नोक भी ऐसे ही हम बनाएंगे। नोक वाला स्कीवर हम फ्रंट पर करेंगे और पीछे जो सिरिंज को डॉक्टर्स पुश करते हैं वो हिस्सा भी थोड़ा हम शो करेंगे। तो हम आज की वीडियो में आपको ना तो केक बेक करना बता रहे हैं और ना ही फज लगाना बता रहे हैं। ये सब हम अपनी वीडियोस में आपको दिखा चुके हैं। आज हम डॉक्टर केक के टॉपर्स ही रेडी करना आपको बताएंगे, कैसे आप आसानी के साथ टॉपर रेडी कर सकते हैं। तो अब हम रेडी करेंगे कुछ टैबलेट्स। यहाँ देखिए एक पत्ता हम बना रहे हैं गोलियों का। छोटी-छोटी गोलियां होनी चाहिए और जो निशान बने होते हैं टैबलेट के ऊपर वो भी हम बनाएंगे। डिफरेंट कलर की फॉन्डेंट से हम काम कर रहे हैं और स्केल स्टील का छोटा बहुत हेल्प देता है इस तरह के टॉपर्स रेडी करने में, जो टॉपर आप हाथ से बना सकते हैं। ये हम बैंडेज तैयार कर रहे हैं। अब हार्ट कट करेंगे। अच्छा, जब भी आपको इस तरह का केक आए आपके पास ऑर्डर का, तो आप उसको अच्छी तरह छोटी-छोटी चीज़ देखें, छोटे-छोटे टॉपर कैसे लगे हुए हैं, कैसे कलर्स हैं उनके, फिर आप टॉपर रेडी करें। अब हम स्टेथोस्कोप बना रहे हैं, जैसा पिक्चर में था सेम वैसा ही ग्रे और पिंक। अब हम कुछ और टॉपर भी रेडी करेंगे, जो डॉक्टर साहबा का नाम जिसके ऊपर लिखा हुआ था वो हम एक फॉन्डेंट को बेल के कट करेंगे और उसके ऊपर लिख लेंगे। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें जो हैं वो बहुत गौर से आप देखिए ताकि खूबसूरत टॉपर रेडी हो सके, कोई भी चीज़ छुटे ना। और हमेशा कोशिश कीजिए जो पिक्चर आपको मिले उसके साथ कलर मैच कीजिए।
यहाँ देखें, ये रेडी कर रहे हैं। अब हम, जैसे आपको हमने पिछली वीडियो में बताया था, हम केक को कवर करने के लिए विजियन का फॉन्डेंट यूज़ करते हैं। तो ये वो ही फॉन्डेंट है वाइट कलर का। यहाँ देखिए, हमने एक दिन पहले केक को फज लगाकर फ्रिज में रखा हुआ था फाइनल नीट फ्रॉस्टिंग के साथ। तो ऐसे आप बहुत आराम के साथ देखें, केक के एजेस भी बहुत अच्छे आए हैं। अब एक्स्ट्रा फॉन्डेंट को हम कट कर लेंगे और केक को अच्छी तरह नीट करेंगे स्मूदर के साथ। जब आप फज लगाएं उसी वक्त आप केक की फ्रॉस्टिंग इतनी अच्छी करें ताकि उसके खूबसूरत एजेस बने हों। अब हम मोल्ड के साथ बीट्स रेडी करेंगे। कभी भी आपको टॉपर रेडी करने हैं मोल्ड के साथ या विदाउट मोल्ड, तो नीट टॉपर रेडी कीजिए, बहुत अच्छा लुक आता है। अब हम डॉक्टर का कोट जो डॉक्टर पहनते हैं उसका कॉलर रेडी करेंगे, वो हमें केक के ऊपर बनाना है। कभी-कभी ऐसा होता है कि आप जो केक एक बार बनाते हैं, दो तीन बार आपको उसी डिज़ाइन के केक के ऑर्डर्स मिलते रहते हैं। यहाँ देखें, इस तरह हम फाउंटेन को टर्न कर देंगे अंदर की साइड पर और जहाँ से एक्स्ट्रा है वो कट करेंगे। और वो फॉन्डेंट जो केक के ऊपर लगाते हैं, यानी जिस फॉन्डेंट से केक को कवर करना है, उसमें आपने कोई चीज़ मिलानी नहीं है। सिंपल आप उसको गूंधें, सॉफ्ट करें और केक को कवर कर लें। अब कॉलर की फ्रंट की हम पट्टी रेडी कर रहे हैं। यहाँ देखिए, फॉन्डेंट का काम करते हुए ये छोटे वाले स्टील के स्केल बहुत काम आते हैं। एक एक चीज़ आपको नापनी होती है, देखनी होती है कितनी लेंथ चाहिए आपको, कितनी विड्थ चाहिए। अब हम कॉलर के अंदर एक हार्ट शेप में कट करेंगे जामनी कलर का फॉन्डेंट। ये देखिए, ऐसे सेट करेंगे कॉलर को। अब इस केक के बहुत सारे टॉपर्स थे, बहुत सारे। अब कॉलर के अंदर एक लेस वाली पट्टी लगाएंगे। तो हमने ये सोचा कि इतनी सारी चीज़ें दिखाने पे वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, तो हम अपने व्यूवर्स के लिए बस टॉपर बनाना उनको बताएं। बहुत सारे हमारे व्यूवर्स जानना चाहते हैं फाउंडेंट के टॉपर्स कैसे रेडी कर सकते हैं।
तो टॉपर रेडी करने के लिए आपने फाउंडेंट, ये सब हम फाउंडेंट का ही काम कर रहे हैं केक के ऊपर। यहाँ हम गम पेस्ट इस्तेमाल नहीं कर रहे क्योंकि ये वाला फाउंडेंट खाने के काम में आएगा और हम बस थोड़ा सा टाइलोस इसमें ऐड किए कि हम प्रॉपर शेप दे सकें। एक्स्ट्रा या हम कट कर देंगे। बोर्ड पर भी हमने जामनी कलर का फाउंडेंट लगाया है। अब बटन लगा देंगे। तो देखिए इस केक का बहुत छोटा-छोटा काम था, बहुत ज़्यादा ही टॉपर्स थे। ये देखिए ये हमने बीड्स गम पेस्ट से बनाए हैं और ये इतने ड्राई हो चुके हैं कि इसको उठाते हुए ये बार-बार ब्रेक हो रहे हैं। तो बस पूरे केक के ऊपर हमने केक की साइड्स पर बीड्स लगाने के लिए हमने गम पेस्ट से रेडी किए हैं। बाकी सारे टॉपर ये देखें स्टेथोस्कोप भी हम फाउंडेंट से ही बना रहे हैं। ये भी हम एक-एक चीज़ केक के ऊपर विथ देखकर उसके हिसाब से हम बना रहे हैं। जैसी हमें पिक्चर भेजी हमारे कस्टमर ने उसको देखकर और अपने केक का साइज़ देखकर टॉपर बनाते हैं हम। बहुत सारे टॉपर हम पहले बना के रखते हैं और जैसे अभी स्टेथोस्कोप हम केक के ऊपर फाउंडेंट लगाने के बाद रेडी कर रहे हैं। ये हम पहले रेडी नहीं कर सकते थे क्योंकि हमें देखना था केक के ऊपर कॉलर बनाने के बाद कितनी स्पेस है, कौन-कौन सी चीज़ें हमें लगानी है। तो यहाँ देखें फिर भी हमने स्टेथोस्कोप बड़ा बनाया है ताकि यही डॉक्टर की एक ख़ास चीज़ होती है। जो डॉक्टर हज़रात हैं वो उन्होंने अपने गले में ये डाला होता है स्टेथोस्कोप, तो इसको ज़्यादा नुमायाँ करने थे तो ये हमने बड़ा बनाया है। अब हम फ्रंट पर स्टेथोस्कोप का वो पार्ट लगा रहे हैं जिससे पेशेंट को चेक किया जाता है। तो देखो स्टेथोस्कोप की ये एक जो तार होती है वो हमने लंबी छोड़ी हुई है। जब ये सेट किया उसके हिसाब से कट करके उधर हमने लगा दिया। अब हम साइड पर बैंडेज भी रखेंगे और टैबलेट्स हमने पहले से ही रख दी हैं। हार्ट लगाएंगे फ्रंट पर और ये वाले फाउंटेन के ऊपर हमने डॉक्टर साहबा का नाम लिख दिया है, सिरिंज भी रख दी है। तो कैसी लगी आपको हमारी ये आज की वीडियो? I hope हमारे व्यूवर्स ने बहुत सारे टॉपर बनाना सीखे होंगे। चैनल को अब तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। चलती हूँ, दुआओं में याद रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।